नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sahitya Jyoti में। आज के इस वीडियो में हम लोग सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी द्वारा रचित प्रियतम कविता के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने प्रियतम कविता की व्याख्या को देखा था, इसे आप लोग अवश्य देखिएगा और फिर उससे आपको इस प्रश्न उत्तर को करने में सहायता मिलेगी, आपको शीघ्र ही वह समझ में आ जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न। आइए पहले प्रश्न को देखते हैं जो कि बहुविकल्पी प्रश्न है। पहला प्रश्न, विष्णु ने नारद को किसे अपना प्रधान भक्त बताया? ठीक है, विकल्प देखते हैं। पहला है लक्ष्मी को, दूसरा राम को, तीसरा सज्जन किसान को और चौथा उपरोक्त में से। तो प्रियतम कविता में भगवान विष्णु ने नारद को एक सज्जन किसान को अपना प्रियतम भक्त, अपना प्रधान भक्त बतलाया था। ठीक है, तो ग इसका सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, प्रियतम कविता के रचयिता का उपनाम है। ठीक है, उपनाम क्या है? तो आपको पता ही है कि प्रियतम कविता के रचयिता यानी कि कवि का नाम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है, तो इसमें जो निराला है वो इनका उपनाम है, इसलिए सही उत्तर क्या है? हाँ। ठीक, आइए तीसरे प्रश्न को देखते हैं। सज्जन किसान ने दिन भर में कितनी बार ईश्वर को याद किया? विकल्प देखिए, क छह बार, ख पांच बार, ग चार बार और घ तीन बार। तो कविता पढ़ने पे हमें यह पता चलता है कि सज्जन किसान सारे दिन भर में अपने कार्यों को करते हुए, मेहनत करते हुए, खेती बाड़ी करते हुए भगवान को तीन बार याद करता है, भगवान का तीन बार नाम लेता है, इसलिए इसका सही उत्तर है घ तीन बार। आइए चौथा नंबर प्रश्न देखते हैं कि नारद का दूसरा नाम है। तो नारद का दूसरा नाम भक्तराज, देवराज, योगीराज और चौथा मुनिराज। तो इस कविता में जो नाम उल्लेख किया गया है वो है योगीराज। भगवान नारद को योगीराज नाम कह के संबोधित करते हैं। ठीक है, इसका जो सही उत्तर है वो है ग। नारद का दूसरा नाम है योगीराज। आइए लघुत्तरीय प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न, नारद जी क्या पूछने विष्णु के पास गए थे? उत्तर देखिए, नारद जी विष्णु से पूछने गए कि धरती पर आपका सबसे यशस्वी भक्त कौन है? ठीक है, यशस्वी भक्त कह सकते हैं। ठीक है, दूसरे प्रश्न को देखते हैं कि नारद जी किसकी परीक्षा लेने गए? ठीक है, उत्तर देखिए, नारद जी किसान की परीक्षा लेने गए। जब भगवान कहते हैं कि एक किसान मेरा सबसे प्रियतम भक्त है, तो यह बात सुनकर नारद जी जो है उस किसान की परीक्षा लेने के लिए जाते हैं। तीसरा प्रश्न देखिए, नारद जी ने भक्त के पास पहुंचकर क्या देखा? तो का उत्तर देखिए, नारद जी ने भक्त के पास पहुंचकर देखा कि वह दिन भर अपने जीवन के समस्त, अपने यहाँ पर वह होगा, जीवन के समस्त कार्यों को, कार्यों का संपादित करते हुए केवल तीन बार ही ईश्वर का नाम लेता है। ठीक है, यानी कि वो सारे दिन भर में भगवान का नाम कितनी बार लेता है? केवल तीन बार ही जो है वो ईश्वर का नाम लेता है। ठीक है, आइए आगे देखते हैं चौथे नंबर प्रश्न को कि नारद जी भगवान विष्णु के पास जाकर क्या बोले? उत्तर देखिए, नारद जी भगवान विष्णु के पास जाकर बोले कि आपको पूरे धरती लोक में केवल किसान ही आपका प्रिय भक्त क्यों है? क्यों किसान ही आपको सबसे अधिक प्रिय है तो दिन भर में मात्र तीन बार आपका नाम लेता है? ठीक है, तो ये बात जाकर बोलते हैं। पांचवें नंबर प्रश्न को देखिए कि नारद जी ने लज्जित होकर क्या कहा? उत्तर देखिए, नारद जी ने लज्जित होकर विष्णु भगवान की व्याख्या को समझते हुए कहा कि यह सत्य है। जब भगवान विष्णु ने समझाते हैं कि जब मैंने तुम्हें कार्य दिया था कि आप तेल से भरी पात्रों को लेकर पूरे भूमंडल को का परिक्रमा करो, तो उसे करते वक्त आपने मुझे कितनी बार याद किया? तो नारद जी क्या कहते हैं? एक बार भी नहीं। फिर भगवान विष्णु उसे समझाते हैं कि किसान को भी जो कार्य दिया गया है, जो दायित्व दिया गया है, वो मेरे द्वारा दिया गया है और उसे करते वक्त वह तीन बार मेरा नाम स्मरण करता है, यानी अपने कार्यों को करते हुए भी वह मुझे स्मरण करता है, इसी कारण वह मेरा सबसे प्रिय भक्त है। और इस बात को नारद जी समझते हैं और इसीलिए कहते हैं कि आप जो कह रहे हैं भगवान वो सत्य है। ठीक है, आइए अब हम बोध बोधमूलक प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न, नारद जी क्यों परेशान थे? उनकी परेशानी का समाधान किस प्रकार हुआ? उत्तर देखिए, नारद जी की परेशानी का मूल कारण भगवान विष्णु द्वारा एक साधारण किसान को उनका सबसे प्रिय भक्त मानना था। नारद जी परेशान थे कि जो किसान दिन भर में केवल तीन बार ही ईश्वर का नाम लेता है, वह भगवान का सबसे प्रिय भक्त कैसे हो सकता है।
नारद जी की इस व्याकुलता को दूर करने के लिए विष्णु भगवान ने नारद जी को एक तेल से भरे बर्तन के साथ पृथ्वी लोक की परिक्रमा यानी कि चक्कर लगाने का कार्य सौंप दिया। साथ में यह आदेश दिया कि बर्तन से तेल का एक बूंद भी ना गिरने पाए। जब नारद जी वापस लौटे तो विष्णु भगवान ने यह पूछा कि पृथ्वी लोक की परिक्रमा के दौरान यानी परिक्रमा करते समय आपने कितनी बार ईश्वर का नाम लिया या मेरा नाम लिया? स्पष्ट था कि काम के आगे नारद जी ईश्वर का नाम लेना भूल गए, ईश्वर को स्मरण करना भूल गए, जबकि किसान अपनी समस्त जिम्मेदारियों के बीच भी तीन बार भगवान का नाम स्मरण करता है। यह सत्य समझ में आते ही नारद जी की जो परेशानी थी वो दूर हो गई, यानी कि नारद जी को समझ में आ गया किसान क्यों भगवान का सबसे प्रिय भक्त है। आइए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। निराला ने कर्म और भक्ति का सामंजस्य यानी कि तालमेल किस प्रकार दर्शाया है, स्पष्ट करें। उत्तर देखिए, निराला जी के अनुसार कर्म ही जीवन की सबसे बड़ी भक्ति है, कर्म ही धर्म है और कर्म ही सबसे बड़ी भक्ति है। तो मानव जीवन और शरीर, मानव जीवन और शरीर ईश्वर का दिया हुआ आशीर्वाद है। जीवन के समस्त उत्तरदायित्वों और कर्मों को पूरा करना ही ईश्वर का आदेश है, यानी हमें अपने कर्म को पूरा करना चाहिए। ईश्वर के दिए उत्तरदायित्व को भूलकर व्यर्थ के आडंबरों व कर्म कांडों में स्वयं को लीन रखना मूर्खता है। अतः किसान अपने परिवार और समाज का दायित्व श्रद्धा से निभाते हुए ईश्वर को याद कर लेता है, यही सबसे बड़ी भक्ति है। निराला के अनुसार कर्म ही सबसे बड़ी भक्ति है। ठीक, आइए तीसरे प्रश्न को देखते हैं। ये पंक्ति है, नारद लज्जित हुए कहा यह सत्य है का आशय सप्रसंग स्पष्ट करें। तो उत्तर देखते हैं। यह पंक्तियां साहित्य मेला के प्रियतम प्रियतम पाठ से उद्धृत है। इसके रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। अब इस पंक्ति की व्याख्या देखिए। जब नारद जी को किसान की भक्ति का वास्तविक ज्ञान हुआ तब उन्होंने अपने शंका पर उन्हें अपनी शंका पर लज्जित होना पड़ा। किसान अपने समस्त उत्तरदायित्व की पूर्ति और दिन भर की कठोर परिश्रम के बाद भी ईश्वर का स्मरण कर लेता था। योगीराज नारद कर्म में लीन होने पर ईश्वर को भूल जाते थे। इसी कारण यानी कि जब योगीराज नारद जो है अपने कार्य, जो कार्य उन्हें भगवान विष्णु ने सौंपा था, तो करते वक्त क्या करते हैं, ईश्वर को भूल जाते हैं। इसी कारण भगवान विष्णु की व्याख्या के बाद उन्हें पश्चाताप होता है और ये लज्जित और वे लज्जित हो जाते हैं। ठीक है, उन्हें समझ में आ जाता है कि किसान जो है वो क्यों भगवान का सबसे प्रिय भक्त है।
आइए आगे देखते हैं। तो आगे जो है वो भाषा बोध दिया गया है। तो पहला प्रश्न देखते हैं इसमें क्या है कि निम्नलिखित शब्दों का समास विग्रह कर समास का नाम बताएं। ठीक है, यानी कि जो शब्द दिए गए हैं उनका समास विग्रह करना और फिर उनका नाम बताना है। तो आइए, सबसे पहला शब्द है मृत्युलोक। मृत्युलोक, तो इसका समास विग्रह करते हैं तो क्या होगा? मृत्यु का लोक, मृत्यु का लोक। और ये कौन सा समास है? तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास। दूसरा देखिए सज्जन। सज्जन का क्या होगा? सत है जो जन। ठीक है, सत है जो जन, कौन सा समास है? कर्मधारय, कर्मधारय समास। तीसरा कौन सा शब्द है? दोपहर। तीसरा जो शब्द है वो है दोपहर। दोपहर में कौन सा समास होगा? दो पहरों का मेल, दो पहरों का मेल। कौन सा समास है ये? द्विगु समास, द्विगु, द्विगु समास। ठीक है, के बाद कौन सा है? नाम स्मरण, नाम स्मरण क्या होगा? नाम का स्मरण, नाम का स्मरण कौन सा होगा? तत्पुरुष समास, पुरुष समास। इसके बाद आखिर वाला कौन सा है इसमें? विष्णु लोक। आप यहाँ से देख लीजिएगा, यहाँ से, ठीक है, विष्णु लोक। तो क्या होगा? विष्णु का लोक है, विष्णु का लोक है जो वह। ठीक है, तो इसको हम लोग करते हैं विष्णु का लोक है जो वह, कौन सा है? विष्णु के लोक को क्या कहते हैं? बैकुंठ। ठीक है, जहां भगवान विष्णु रहते हैं उसे हम लोग वैकुंठ कहते हैं, वैकुंठ। ठीक है, अब इसको हम लोग कौन सा समास है? ये हमारा बहुव्रीहि समास है, बहुव्रीहि ठीक है, बहुव्रीहि समास। ठीक है, तो ये आपका हो गया। अब इसके बाद आगे देखिए, तो आगे दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद कर संधि का नाम लिखें। ठीक है, पहला शब्द है उल्लास। उल्लास, उल्लास का उत प्लस लास, कौन सा समास है, कौन सा संधि है, व्यंजन संधि। ठीक है बच्चों, ये व्याकरण की कक्षा नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर आपको व्याकरण के नियम नहीं सिखा रही हूँ, केवल जो पाठ में आए व्याकरण है उन्हें हल करके बता रही हूँ। लेकिन व्याकरण के नियम को सीखना बहुत अधिक आवश्यक है। ठीक है, तो हम उसकी कक्षा भी करेंगे। ठीक है, आइए, प्रातः काल, प्लस का निशान दे देंगे हम लोग। प्रातः काल कौन सा है, देखिए यहाँ पर है विसर्ग संधि, विसर्ग संधि। ठीक है, इसके बाद देखते हैं, इसके बाद है कि निम्नलिखित शब्दों के तीन तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो सबसे पहले है विष्णु, तो मैं यहाँ नंबरिंग करके दे देती हूँ। विष्णु, तो विष्णु का क्या है, नारायण, हरि। आप और भी लिख सकते हैं, जो आपको दूसरा कुछ पता हो तो आप उसे भी लिख सकते हैं, अन्यथा इसे लिखकर याद कर सकते हैं, लक्ष्मीपति। ठीक है, दूसरा है परीक्षा, तो परीक्षा का है मूल्यांकन। ठीक है, इसके बाद जांच, इम्तिहान, इम्तिहान जी। तीसरा है प्रातः काल, तो प्रातः काल का सुबह, सवेरा, उषा काल। इसके बाद चौथा है हमारा इष्ट, इष्ट का आराध्य, प्रिय, पूज्य। आप भगवान, भगवान भी लिख सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद हमारा आखिर का विश्व, संसार, जगत संस्तुति। ठीक है, तो संस्तुति का अर्थ क्या होता है? विश्व। ठीक है, तो इस पाठ में आए हुए जो परिभाषी शब्द है मैंने वो भी आप लोगों को बता दिया है और आशा है कि यह प्रश्न उत्तर आप लोगों के लिए काफ़ी उपयोगी होगी और इससे अवश्य आपको फायदा होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।